हेलो फ्रेंड्स, आज हम Dishd TV के एक OTT application जिसका नाम watcho है, उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कैसे करना है और यूज़ कैसे करना है उसके बारे में जानते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मुझे प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा यहाँ पे डाउनलोड करने के लिए, और सर्च वाले ऑप्शन में मुझे watcho app लिखना पड़ेगा। फिर मैं इंस्टॉल पे क्लिक करूँगा और इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करूँगा। तो ये ऐप डाउनलोड हो गया है, इंस्टॉल हो गया है। अब मैं इसको ओपन करता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे watcho का होम पेज खुल के सामने आ चुका है। जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे सबसे पहले मुझे रिकमेंडेड प्रोग्राम दिख रहे हैं, then Watcho original, Bollywood movie trailer, Watcho spotlight, more from Q India, ऐसा सेगमेंट दिख रहा है जिसमें अलग अलग प्रोग्राम की लिस्ट मुझे यहाँ पे दिख रही है। जैसे अगर watcho ओरिजिनल में मैं जाता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे मुझे Four Thieves, Love Crisis, The Mortuary ऐसे अलग अलग प्रोग्राम दिख रहे हैं। अगर टॉप में मैं चलूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे इंडियन रुपी का एक सिंबल बन के आ रहा है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे मेंबरशिप और उसके प्लान्स की जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी, अवेलेबल पैक जो है उनकी जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी, और नीचे प्रोसीड टू Login का लिंक दिख रहा है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो मैं Login के पेज पे आ जाऊँगा। यहाँ से मैं Login करके रिचार्ज कर सकता हूँ। बैक आता हूँ मैं। अब नीचे की तरफ देखेंगे आप, मुझे एक मोर का ऑप्शन दिख रहा है। मोर के ऑप्शन पे मैं जब जाऊंगा तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो जो सबसे पहली चीज़ मुझे दिख रही है वो है Login या साइन अप। तो मैं Login पे क्लिक करता हूँ और जब Login पे क्लिक किया तो आप देखेंगे ये Login का पेज आ गया, जहाँ पे मुझे दो ऑप्शन दिख रहे हैं, watcho यूज़र और दूसरा है Dishd2h user. जी, तो watcho यूज़र पे आप देखेंगे ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर का ऑप्शन दिया है, यानी ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर डाल के मैं Login कर सकता हूँ, या मैं फेसबुक के द्वारा भी Login कर सकता हूँ अपना। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ Login विथ फेसबुक, तो ये watcho app डायरेक्टली फेसबुक से लिंक हो गया है। और कंटिन्यूज एज अभिषेक में मैं क्लिक करूंगा तो मैं डायरेक्टली फेसबुक के थ्रू watcho पे Login हो जाऊंगा। न्यू यूजर यहाँ पे क्लिक करके अपना अकाउंट बना भी सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, मैं एक नंबर डालता हूँ यहाँ पे जो कि ऑलरेडी रजिस्टर्ड नहीं है, और कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा तो एक OTP आएगा उस नए नंबर पे जिसे आप रजिस्टर्ड करना चाह रहे हैं, जिसे आप।
ये मैंने OTP डाला, OTP verified हो गया। और उसके बाद रजिस्टर करना पड़ेगा मुझे अपना नाम, पासवर्ड, डेट ऑफ बर्थ और कैटेगरी डाल के। फिर मैं रजिस्टर पे क्लिक करूंगा तो मैं यहाँ पे रजिस्टर्ड हो जाऊंगा। दूसरा ऑप्शन है Dishd2h user पे, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो डिश या D2H के जो हमारे सब्सक्राइबर हैं वो अपना RMN डाल के यानी रजिस्टर मोबाइल नंबर डाल के Login कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे अपना रजिस्टर नंबर डाला, एक OTP भेजा जाएगा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। कंटिन्यू पे क्लिक किया, होम पेज खुल गया है। वापस मैं मोर पे जाता हूँ। अब आप देखेंगे यहाँ पे जहाँ पे साइन अप का ऑप्शन आ रहा था वहाँ पे एंड्रॉयड टेस्टिंग, यानी अब यहाँ पे मुझे कस्टमर का नाम दिखेगा। इस पर मैं अगर क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोफाइल आ जाएगी खुल के। इसको मैं एडिट भी कर सकता हूँ। जैसे एंड्रॉयड टेस्टिंग यहाँ पे दिख रहा है आपको, तो मैं इसको चेंज कर सकता हूँ। Then date of birth यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ और अपडेट कर सकता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे एक नाम डाल दिया, डेट ऑफ बर्थ में कुछ भी ले लेता हूँ और इसको अपडेट कर देता हूँ। तो आप देखेंगे ये अपडेट हो चुका है। साथ ही साथ मैं इसमें ईमेल आईडी भी अपनी रजिस्टर्ड कर सकता हूँ। वापस आता हूँ मैं। अब मैं वापस अगर अपनी प्रोफाइल में जाता हूँ, एडिट पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे प्रोफाइल लगाने के लिए भी एक ऑप्शन मुझे दिख रहा है, तो मैं क्लिक करता हूँ। इस पर दो ऑप्शन आ रहे हैं, अपलोड फ्रॉम गैलरी या अपलोड फ्रॉम कैमरा। तो डायरेक्टली कैमरा से भी मैं फ़ोटो खींच के अपनी प्रोफाइल पिक यहाँ पे सेट कर सकता हूँ। जैसे मैंने ये खींची, ओके। तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे प्रोफाइल पिक यहाँ पे ये लग गई है। तो ये प्रोफाइल पिक यहाँ पे लग गई। अब अगर सबसे पहले मैं देखूँ तो मुझे दिख रहा है माई Dishd TV space, जिस पे मैं क्लिक करूँगा तो मुझे 6 ऑप्शन दिख रहे हैं, recharge, channel guide, channel number finder, change pack, manage account और कॉन्टैक्ट अस। तो मैं रिचार्ज के ऑप्शन में चलता हूँ। यहाँ पे मुझे VC number दिख रहा है जो Dishd TV के साथ मेरा लिंक है, और यहाँ पे मुझे मंथली जो रिचार्ज अमाउंट है वो यहाँ पर दिख रहा है। मैं इसको चेंज भी कर सकता हूँ या सेम अमाउंट के साथ भी जा सकता हूँ। तो मुझे करना क्या होगा, सिंपल रिचार्ज now के बटन पे क्लिक करना होगा और मल्टीपल रिचार्ज ऑप्शन जो है मेरे सामने खुल के आ जाएंगे, तो मैं रिचार्ज कर सकता हूँ पेटीएम के through, debit card, credit card, Bhim UPI और नेट बैंकिंग। इसमें से मुझे जो भी सेलेक्ट करना है मैं सेलेक्ट करूँगा और आगे फर्दर प्रोसेस करूँगा। Then दूसरा है चैनल गाइड। मैं चैनल गाइड में चलता हूँ तो यहाँ पे मुझे आज, कल और परसों के जो प्रोग्राम है उनकी जानकारी यहाँ पर मिल रही है। जैसे अगर मैं देखूँ 104 नंबर LCN number जो कि सेट HD है, उस पर अभी कौन सा प्रोग्राम आएगा, फिर 6:30 से 8 बजे के बीच कौन सा प्रोग्राम आएगा, उस प्रोग्राम की जानकारी यहाँ पर मिल जा रही है, न सिर्फ आज की, आज, कल और परसों की भी। यहाँ पे जोनल वाइज भी मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे अगर क्लिक करता हूँ तो इंटरटेनमेंट के सारे चैनल मैं सर्च कर सकता हूँ। Then उसके बाद अगर मैं चलूँ मूवीज़ में, सिर्फ मुझे मूवीज़ का अगर सेलेक्ट करना है, सर्च करना है, तो मैं यहाँ पे मूवीज़ के जैसे 304 नंबर आप पिक्चर HD देख रहे हैं, तो अभी कौन सा आ रही है मूवी, इसके बाद कौन सी आएगी, ये पूरी जानकारी यहाँ पर मिल जा रही है। चैनल नंबर फाइंडर, जब चैनल नंबर फाइंडर पे मैं जाता हूँ तो मुझे LCN number से कौन से चैनल है उसकी लिस्ट पूरी यहाँ पर दिख जा रही है। आप देखेंगे यहाँ पे जैसे 108 नंबर पे NTV HD है और 109 नंबर पे NTV है। इसी तरीके से यहाँ पर एक सर्च का ऑप्शन दिया हुआ है। मैं इस पर अगर ZTV search करूँ तो अगर ZTV type करता हूँ और सर्च करता हूँ तो आप देखेंगे ZTV HD और ZTV जो कि LCN number 110 और 111 पे है, उनकी लिस्ट यहाँ पर आ गई है। अब मैं चेंज पैक के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो एक पेज खुल के आ गया है मेरे सामने, जहाँ पे मेरा एग्जिस्टिंग पैक है उसकी डिटेल मुझे यहाँ पे दिख रही है। जो अभी टाइटेनियम HD मेरा एग्जिस्टिंग पैक चल रहा है और उसका प्राइस मुझे यहाँ पे दिख रहा है। अगर इस पैकेज में मुझे कुछ चेंज करने हैं, जैसे चैनल कोई ऐड करना है या कोई ऐड ऑन लगाना है, साथ ही साथ अगर कोई बुके ऐड करना है तो मैं यहाँ से कर सकता हूँ। जैसे मैं अगर कोई बुके लगाना चाहूँ यहाँ से, तो आप देखेंगे मैंने यहाँ पे एक सेलेक्ट किया कलर्स वाला गुजरात बजट प्लस, जैसे क्लिक किया वो एक सेलेक्ट हो गया है। और अब यहाँ पे एक्सपेंड पे क्लिक करके प्रोसीड पे मैं क्लिक करूँगा तो ये बुके मेरे पैक में ऐड हो जाएगा। वापस आता हूँ मैं मैनेज अकाउंट में मैं जाऊँगा तो यहाँ पे यूज़र का नाम, उसका VC number, account balance, recharge due date, switch off date, ये सारी जानकारी मुझे यहाँ पे दिख जा रही है। साथ ही साथ जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो दिख रहा है, इसको मैं एडिट कर सकता हूँ। ईमेल आईडी यहाँ पे मैं ऐड कर सकता हूँ या एडिट कर सकता हूँ अगर कोई रजिस्टर्ड है तो। पैकेज अगर यहाँ पे जो मेरा चल रहा है वो यहाँ पे मुझे दिख रहा है, मैं यहाँ से भी इसको चेंज कर सकता हूँ। और नेक्स्ट रिचार्ज अमाउंट जो है मुझे यहाँ पर दिख रही है। तो अकाउंट बैलेंस जो यहाँ पे दिख रहा है इसके सामने रिफ्रेश का बटन है, अगर मैं इसको रिफ्रेश को क्लिक करता हूँ तो अकाउंट बैलेंस जो यहाँ पे दिख रहा है वो रिफ्रेश हो जाएगा और मुझे रिफ्रेश बैलेंस यहाँ पे शो करेगा, इनकेस अगर रिफ्रेश नहीं है उस कंडीशन में। यहाँ से मैं अपना मोबाइल नंबर भी एडिट कर सकता हूँ, ईमेल आईडी एडिट कर सकता हूँ, या अपना जो मैंने रिचार्ज अमाउंट है उसकी भी जानकारी मैं यहाँ पे ले सकता हूँ। तो अब चलते हैं कॉन्टैक्ट अस में, जहाँ पर मुझे बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं कि क्या प्रॉब्लम है, ऐप रिलेटेड प्रॉब्लम है या कोई चैनल नहीं देख पा रहे हैं, सिग्नल रिलेटेड इश्यू या पेमेंट रिलेटेड इश्यू है। तो जो भी इश्यू इसमें से है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे अगर पेमेंट रिलेटेड कोई इश्यू है तो मैं इस पर सर्च करूँगा और यहाँ पे उससे संबंधित जो भी प्रॉब्लम आ रही है वो टाइप करूँगा, अकाउंट not recharge या जो भी प्रॉब्लम है, और इसको मैं सबमिट कर देता हूँ। जैसे ही मैंने सबमिट किया एक पॉपअप आ जाएगा कि रिक्वेस्ट ले ली गई है। मेरी एक रिक्वेस्ट और पड़ी थी इसलिए लिख के आया कि we have already receive request. तो इसके बाद में दिया हुआ नंबर है एक 95017 95017, इस पर कॉल करके और कोई अगर जानकारी चाहिए तो हम जानकारी ले सकते हैं। Miss call service पे क्लिक करते हैं तो मिस कॉल सर्विस किस तरह से काम करेगी उसकी जानकारी यहाँ पर मुझे मिलेगी। जैसे अगर मुझे कोई चैनल एक्टिवेट करना है तो उसको ऐड कैसे करना है उसकी जानकारी यहाँ पर मिल जा रही है। अगर ऑफ़र के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो इस नंबर पे दिए हुए नंबर 8750687506 पे मिस कॉल दे के मुझे ऑफ़र की जानकारी मिल सकती है। 3 days extra recharge, account information, तो मिस कॉल देके मैं ये इन्फॉर्मेशन ले सकता हूँ। या अगर 101 या 102 का एरर स्क्रीन टीवी पर दिख रहा है तो दिए हुए नंबर पे मिस कॉल देके मैं प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता हूँ। इसके साथ ही साथ यहाँ पे मुझे ईमेल एड्रेस दिया हुआ है और वेबसाइट URL दिया हुआ है, तो इन दोनों मेथड को भी मैं यूज़ करके कांटेक्ट कर सकता हूँ। तो अब हम चलते हैं मूवीज़ के सेक्शन में। मूवीज़ के सेक्शन में जाते हैं। इस सेक्शन में जो भी प्रोग्राम है हमें यहाँ पे दिख रहे हैं। फॉलोइंग में मैं जाता हूँ तो वो सीरीज़ जिसको मैं फॉलो कर रहा हूँ उसकी लिस्ट यहाँ पे मिल जाएगी। जैसे मैं एक सीरीज़ है फोर थीव्स, उसको फॉलो कर रहा हूँ तो उसकी लिस्ट यहाँ पर मुझे मिल रही है। वापस मैं अगले में चलता हूँ my watch list. तो यहाँ पे जो वॉच लिस्ट है मूवीज़, टीवी शो या क्लिप की, इसकी लिस्ट यहाँ पर मुझे मिल जाएगी। माई अपलोड सेक्शन में जो मैंने अपलोड किए हैं वीडियोस उसकी लिस्ट यहाँ पर मिल जाएगी। अगर आप नीचे की तरफ देखेंगे एक ऑप्शन दिया है वीडियो अपलोड करने का, यहाँ पे, तो यहाँ से मैं वीडियो अपलोड कर सकता हूँ। माई डाउनलोड सेक्शन में वो कंटेंट जो मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है उसकी लिस्ट यहाँ पर मुझे मिल जाएगी। जैसे मैंने यहाँ पे एक बागी 3 का ऑफिशियली ट्रेलर डाउनलोड करके रखा हुआ है वो यहाँ पर मुझे दिख रहा है, मैं इसको देख सकता हूँ यहाँ पे क्लिक करके।
लोग रिश्तों में हदें पार कर।
अब चलते हैं हम मेंबरशिप और प्लान में। तो मेंबरशिप और प्लान में जब मैं जाऊँगा तो मुझे जो सब्सक्रिप्शन पैक है उसकी जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी और प्रोसीड टू पे पे क्लिक करके जो भी प्लान मुझे सेलेक्ट करना है सेलेक्ट करूँगा और उसको प्रोसीड टू पे पे क्लिक करूँगा मैं। ये ऑप्शन आ गया यहाँ पे। अगर कोई कूपन कोड है तो आप कूपन कोड भी डाल सकते हैं। Plan price, total amount payable यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिख रही है। प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ मैं। तो आप कैसे पेमेंट करना चाहते हैं, डिश वॉलेट से या पेमेंट गेटवे से, जो भी ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे उसकी लिस्ट यहाँ पे हमको दिख जाएगी, जैसे कार्ड, नेट बैंकिंग, वॉलेट। तो यहाँ के इस ऑप्शन से मैं रिचार्ज कर सकता हूँ और प्लान ले सकता हूँ। अब मैं चलता हूँ सेटिंग के सेक्शन में। सेटिंग के सेक्शन में मैं जब जाता हूँ तो मुझे कुछ ऑप्शन दिख रहे हैं, जैसे parental control, notification, application setting, streaming setting, download setting और लॉग आउट। तो आइए इनके बारे में भी एक बार जान लेते हैं। तो सबसे पहले मैं चलता हूँ पेरेंटल कंट्रोल में। जब मैंने क्लिक किया मुझे तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, parental restriction, watcho restriction level और चेंज पिन। तो सबसे पहले पेरेंटल रिस्ट्रिक्शन के बारे में देखते हैं। यहाँ पे मुझे ऑन या ऑफ करने का ऑप्शन दिख रहा है पेरेंटल रिस्ट्रिक्शन। जैसे मैंने टच किया, यहाँ पे पिन मुझसे पूछ रहा है सेट करने को, तो यहाँ पे मैं 4 डिजिट का पिन कोड डालता हूँ और सेट कर देता हूँ। आप देखेंगे पेरेंटल रिस्ट्रिक्शन मोड ऑन हो गया है। दूसरे सेक्शन में चलता हूँ watcho रिस्ट्रिक्शन लेवल में। तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है video rated as 16+ require a pin to view. तो जितने भी 16+ कंटेंट है यंग एडल्ट के, उनको देखने के लिए अब मुझे यहाँ पे पिन कोड डालना पड़ेगा। ये पिन कोड मैं चेंज पिन ऑप्शन में चेंज भी कर सकता हूँ। अगर पेरेंटल रिस्ट्रिक्शन मोड ऑफ करना है तो मैं वापस इस पर क्लिक करूंगा। यहाँ पे एप्लीकेशन मुझसे दोबारा पिन कोड डालने के लिए बोल रहा है। मैंने 4 डिजिट का अपना पुराना पिन कोड डाला और वैलिडेट कर दिया। आप देखेंगे पेरेंटल रिस्ट्रिक्शन मोड ऑफ हो चुका है। नोटिफिकेशन सेक्शन में चलता हूँ तो यहाँ पे जो कंटेंट मैंने सब्सक्राइब किए हुए हैं या फॉलो कर रहा हूँ उनकी कोई नोटिफिकेशन होगी या अकाउंट से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन होगी वो मुझे यहाँ पर मिल जाएगी। एप्लीकेशन सेटिंग में जब मैं जाऊँगा तो एप्लीकेशन सेटिंग में मुझे नोटिफिकेशन सेटिंग मिलेगी, जो कि तीन तरीके से यहाँ पे पूछ रही है, ईमेल, SMS या पुश। कंटेंट प्रेफरेंस में मैं जाता हूँ तो यहाँ पे कौन सा कंटेंट मैं देखना चाहता हूँ उसकी प्रेफरेंस लिस्ट सेट कर सकता हूँ कुछ इस तरीके से, जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया। अपडेट प्रेफरेंस पे क्लिक करूँगा तो प्रेफरेंस सेव हो चुकी है। वापस मैं जाता हूँ और मैं इसको डीसेलेक्ट भी कर सकता हूँ। इसी के साथ थीम के ऑप्शन में मैं जाता हूँ तो यहाँ पे डार्क थीम है, ऑन है ये, मैं इसको ऑफ कर सकता हूँ तो आप देखेंगे बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया है।
थीम मैं चेंज कर सकता हूँ। Then show subtitle, ये मोड ऑन है, मैं इसको ऑन या ऑफ कर सकता हूँ। तो एप्लीकेशन रिलेटेड सेटिंग हमने देख ली। अब चलते हैं हम स्ट्रीमिंग सेटिंग में। स्ट्रीमिंग सेटिंग में यहाँ पे ऑटो बाय डिफॉल्ट सेलेक्टेड है, इसको लो, मीडियम, हाई भी मैं कर सकता हूँ, यानी कि स्ट्रीमिंग वीडियो आप किस क्वालिटी में देख पाएंगे, लो क्वालिटी, मीडियम क्वालिटी या हाई क्वालिटी। अब डाउनलोड सेटिंग में मैं चलता हूं तो डाउनलोड क्वालिटी क्या रहेगी, हाई क्वालिटी, मीडियम या लो। और एक ऑप्शन और है ऑलवेज आस्क, यानी कि जब भी आप कोई कंटेंट डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपसे पूछेगा कि क्वालिटी क्या रखना चाहेंगे आप। डाउनलोड ओवर वाईफाई ही अगर आप करना चाहते हैं तो इसको ऑन कर दीजिए या इसको ऑफ भी कर सकते हैं आप। इसके बाद में लॉग आउट का एक ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से आप लॉग आउट कर सकते हैं। अब चलते हैं FAQ section में। FAQ section में आप देखेंगे यहाँ पे प्री डिफाइंड क्वेश्चंस मुझे दिख रहे हैं और उनके यहाँ पे आंसर भी मिल जा रहे हैं। वापस चलता हूं मैं। अगला ऑप्शन है कॉन्टैक्ट अस। कॉन्टैक्ट अस के माध्यम से इस watcho app से रिलेटेड कोई भी फीडबैक अगर मैं देना चाहूँ तो यहाँ पे मैं दे सकता हूँ। नेक्स्ट है term and condition. Term and condition में इस ऐप को यूज करने की क्या टर्म एंड कंडीशन है वो यहाँ पर मुझे डिटेल में मिल जाएगी। लास्ट ऑप्शन यहाँ पे दिखा रहा है हमें पेमेंट हिस्ट्री का। यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, सब्सक्रिप्शन और रिचार्ज का। तो अगर यहाँ पे कोई सब्सक्रिप्शन मैंने लिया है तो उसकी जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी, प्लान नेम, स्टेटस एक्टिव है या नॉन एक्टिव है, इसकी जानकारी आ जाएगी। फिलहाल अभी यहाँ पे कोई भी हिस्ट्री नहीं दिखा रही है। और अगर रिचार्ज में जाते हैं तो मैंने अगर कोई रिचार्ज किया होगा तो उसकी जानकारी मुझे यहाँ पर मिल जाएगी। तो अब हम चलते हैं ओरिजिनल सेगमेंट की तरफ। मैंने क्लिक किया और आप देखेंगे यहाँ पे ओरिजिनल सेगमेंट में जो प्रोग्राम अवेलेबल है उनकी लिस्ट मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। जैसे ऊपर की तरफ प्रोग्राम अवेलेबल है, then उसके बाद क्राइम एंड थ्रिलर सेगमेंट में जो प्रोग्राम अवेलेबल है उनकी लिस्ट आ रही है, डेली एस्ट्रो में जो प्रोग्राम अवेलेबल है उनकी list, then must watch drama एक सेगमेंट है उसमें जो प्रोग्राम अवेलेबल है उनकी लिस्ट आ रही है। इनमें से कोई भी प्रोग्राम को मैं क्लिक करके यहाँ पे देख सकता हूँ। जैसे अर्ध सत्य ओरिजिनल अवेलेबल है, मैं यहाँ पे इसको क्लिक करता हूँ, इसमें इसके एपिसोड्स की लिस्ट यहाँ पर आ गई है। तो जो भी एपिसोड मुझे देखना है मैं उसको यहाँ पे देख सकता हूँ या डाउनलोड के ऑप्शन में जाके डाउनलोड कर सकता हूँ। तो आपने देखा यहाँ डाउनलोड क्वालिटी मुझसे पूछ रहा है और यहाँ पे अगर मुझे एपिसोड देखना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करके एपिसोड भी डायरेक्टली देख सकता हूँ। तो अभी ये लोड हो रहा है, आप देखेंगे यहाँ पे तो ये भी यहाँ पे प्रोग्राम प्ले हो चुका है। मैं वापस चलता हूँ और अब मैं आता हूँ स्पॉटलाइट सेगमेंट में। तो स्पॉटलाइट सेगमेंट में आप देखेंगे यहाँ पे इस कंटेंट, इस जोनर में जो प्रोग्राम अवेलेबल है उनकी लिस्ट मुझे यहाँ पे दिख रही है। जैसे बिखरे हैं अल्फाज, अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे कि जितने भी इसके एपिसोड्स अवेलेबल हैं यहाँ पे दिख रहे हैं, एपिसोड 1, एपिसोड 2, 3, 4। तो किसी को भी देखने के लिए, जैसे अगर मुझे एपिसोड 2 देखना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा और इसको मैं देख सकता हूँ। वापस आता हूं मैं। अब तीसरा सेगमेंट जो मुझे दिख रहा है जो है लाइव टीवी। ये लाइव टीवी यहाँ पे मैं देख पा रहा हूं जो सेगमेंट है, ये सेगमेंट उन्हीं कस्टमर्स के लिए अवेलेबल है जिन्होंने डिश या Dishd2h का कनेक्शन लिया हुआ है, यानी कि जो हमारे एक्टिव सब्सक्राइबर हैं डिश और Dishd2h के, वो कस्टमर यहाँ पे इस लाइव टीवी फीचर का फायदा उठा सकते हैं। और कंटेंट भी अकॉर्डिंग टू पैकेज ही हमें यहाँ पर दिखाई देगा। तो मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ पे, जैसे पॉपुलर चैनल का लिस्ट आ रहा है, हिंदी न्यूज की लिस्ट आ रही है, हिंदी एंटरटेनमेंट नॉलेज, तो ये पैकेज के अकॉर्डिंग यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं। अब जैसे अगर मुझे यहाँ पे जी एक्शन देखना है तो मैं जी एक्शन पे क्लिक करूंगा। आप देखेंगे अभी जी एक्शन पे क्या आ रहा है, रेस 3 आ रही है। तो मुझे अगर क्लिक देखना है तो मैं इस पे क्लिक करता हूं और लाइव टीवी का मजा ले सकता हूं। तो इस तरीके से कुछ लाइव टीवी काम करेगा। अब मैं वापस होम पेज पर चलता हूं। होम पेज पे जाने के बाद आप ऊपर की तरफ दो ऑप्शन आपको और दिखाई दे रहे हैं, एक कैमरा और एक सर्च का। तो मैं जब कैमरे पे क्लिक करता हूं तो आप देखेंगे मैं जाता हूं माई अपलोड के सेक्शन में, यानी जब मैंने क्लिक किया तो मुझे माई अपलोड के सेक्शन में लेके गया, जहां से मैं अपने बनाए हुए वीडियो यहां पर अपलोड कर सकता हूं। जैसे मैंने क्लिक किया तो यहां पर मुझसे पूछा जा रहा है कि आप कोई वीडियो यहाँ पे अपलोड करना चाहते हैं, तो यहाँ से मैं अपलोड कर सकता हूँ। या मुझे अगर कोई कंटेंट सर्च करना है तो यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे मैं वो कंटेंट सर्च कर सकता हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैं 4 थीव्स जो प्रोग्राम यहाँ पे अवेलेबल है, मैं उसमें 4TS डाल के सर्च करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे इसने सर्च कर लिया, 4 थीव्स दिखा रहा है, यानी ये प्रोग्राम यहाँ पे अवेलेबल है। इसके अलावा जो मूवी के ट्रेलर हैं, जैसे बागी मूवी का ट्रेलर यहाँ पे अवेलेबल है, तो मैं बागी मूवी का ट्रेलर देखना चाहता हूँ, मैंने बागी डाला और सर्च किया तो आप देखेंगे यहाँ पे बागी मूवी का ट्रेलर यहाँ पर आ गया। तो ये सर्च करने का ऑप्शन मुझे मिल जाएगा यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, हमने देखा यहाँ पे इस OTT application को कैसे डाउनलोड करना है, कैसे Login करना है और कैसे इस्तेमाल करना है, ये पूरा प्रोसेस हमने यहाँ पे जान लिया है। Thank you so much.